एवरीवन, इस वीडियो में हम Division के क्वेश्चंस करेंगे। हम ये देखेंगे कि Division और Multiplication कैसे कनेक्टेड है, मींस कैसे हम Division और Multiplication की प्रॉपर्टी को समझ सकते हैं। अभी देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं पहले। नाइन मल्टीप्लाई फाइव, नाइन फाइव से हमें पता है फोर्टी फाइव होता है, लेकिन अगर हम फोर्टी फाइव डिवाइडेड बाय नाइन करेंगे तो हमें कितना मिलेगा? नाइन को अगर हम फोर्टी फाइव से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा? नाइन की टेबल में फोर्टी फाइव कितनी बार में आता है? फाइव बार में। तो हमें आंसर मिल गया ना ये वाला फाइव। ऐसे ही अगर हम फोर्टी फाइव डिवाइडेड फाइव करते हैं तो फाइव की टेबल में फोर्टी फाइव कितनी बार में आता है? नाइन बार में। तो हमें यहाँ पे नाइन मिल गया। मीन्स अगर हम दो नंबर्स की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें कितना मिल रहा है? फोर्टी फाइव। और अगर फोर्टी फाइव को हम, हम इन्हीं दोनों नंबर में से किसी भी नंबर से डिवाइड करेंगे तो वो कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा और हमें आंसर मिल जाएगा। सेकंड करते हैं, यहाँ लिखा है four multiply three is equal to twelve. Four three ज़ा ट्वेल्व होता है, हमें पता है। अगर हम ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा? थ्री की टेबल में ट्वेल्व कितनी बार में आता है? फोर बार में। तो आंसर क्या आ जाएगा? फोर। और अगर ऐसे ही अगर ट्वेल्व को हम डिवाइड कर रहे हैं फोर से तो आंसर हमें कितना मिल जाएगा? थ्री। मतलब अगर हम इनकी मल्टीप्लाई करें थ्री और फोर की तो हमें आंसर मिलता है ट्वेल्व। अगर हम डिवाइड कर रहे हैं ट्वेल्व को तो हमें सेकेंड वाला जो अगर हम फोर को डिवाइड कर रहे हैं तो हमें आंसर थ्री मिलेगा। अगर हम थ्री से ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे तो आंसर हमें फोर मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, यहाँ पे हमें ये दे रखा है एटीन कि अगर हम टू से डिवाइड कर रहे हैं तो नाइन मिल रहा है, फिर एटीन को अगर नाइन से डिवाइड कर रहे हैं तो टू मिल रहा है। तो हम किन दो नंबर की मल्टीप्लाई करेंगे जो हमें एटीन मिल जाएगा? नाइन मल्टीप्लाई टू, नाइन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कितना आंसर मिल जाएगा? एटीन। और वो एटीन को अगर हम डिवाइड करेंगे तो हमें ये पोर्शन उसने पहले से ही लिख के दे रखा है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी फोर डिवाइडेड सिक्स दे रखा है हमें फोर आंसर, और यहाँ पे ट्वेंटी फोर डिवाइडेड फोर दे रखा है सिक्स। तो हम कौन से दो सिक्स और फोर की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कितना मिल रहा है? ट्वेंटी फोर। मतलब यहाँ पे कौन से नंबर फिल होंगे हमारे? सिक्स और एक में फोर। नेक्स्ट देखते हैं, अब यहाँ पे हमें दे दिया सिक्सटी फोर को अगर हम किसी नंबर से डिवाइड करें तो हमें मिल जा रहा है आंसर नाइन। अब किसकी टेबल में सिक्सटी थ्री हमारा नाइन बार में आता है और यहाँ पे हमें सेवन दे रखा है, मतलब अगर हम सेवन से सिक्सटी थ्री को डिवाइड करेंगे तो हमें कितना आंसर मिलेगा? नाइन। सेवन की टेबल में तो आता है सिक्सटी थ्री नाइन बार में, और सिक्सटी थ्री को अगर हम नाइन से डिवाइड कर रहे हैं तो हमें आंसर मिल जाएगा सेवन, क्योंकि नाइन की टेबल में सिक्सटी थ्री सेवन बार में आता है। यहाँ पे क्या फिल होगा फिर? सेवन ऑलरेडी लिखा है तो हम कौन सा नंबर फिल करेंगे? नाइन। I hope आप लोगों को ये समझ में आए होंगे क्वेश्चंस। Thank you.